नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Treyankush learning चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे दहेज प्रथा पर निबंध। और अगर आपको ये वीडियो, ये निबंध ज़रा सा भी पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करें। तो चलो शुरू करते हैं। दहेज का अर्थ है जो संपत्ति विवाह के समय वधू के परिवार की तरफ से वर को दी जाती है। दहेज को उर्दू में जहेज कहते हैं। यूरोप, भारत और दुनिया के अन्य भागों में दहेज प्रथा का लंबा इतिहास है। आज के आधुनिक समय में भी दहेज प्रथा नाम की बुराई हर जगह फैली हुई है। दहेज प्रथा मुख्य रूप से हिंदू धर्म की प्रथा है जो हर जाति में चलती है। बस अंतर यह होता है कि कुछ जाति के लोग दहेज में ऊंची रकम देते हैं, वहीं कुछ जाति के लोग उतना पैसा नहीं देते हैं। लेकिन बीते कुछ वर्षों में दहेज प्रथा का दुरुपयोग बहुत अधिक हुआ है और इसका सबसे बुरा असर महिलाओं पर हुआ है। प्राचीन काल में दहेज क्यों दिया जाता था, अब हम यह जानेंगे। दहेज एक पुरानी प्रथा है। इसकी शुरुआत के पीछे एक अच्छा उद्देश्य था। पहले के ज़माने में लोगों के पास इतने संसाधन नहीं होते थे, इसलिए लोग अपनी इच्छानुसार नए जोड़े को कई तरह के सामान देते थे ताकि उन्हें नया जीवन शुरू करने में किसी चीज़ की कमी न हो। लेकिन यह अपनी इच्छा दे होता था, किसी पर कोई दबाव नहीं रहता था। लेकिन अब इस प्रथा के दुष्प्रभाव भी देखने को मिलने लगे हैं। दूसरा, दहेज प्रथा के नुकसान जानते हैं। सबसे पहले अच्छे संबंध न बन पाना। विवाह दो लोगों का मेल है जो जीवन एक साथ बिताने का संकल्प लेते हैं, लेकिन यह मेल होगा या नहीं इसको दहेज के अनुसार निर्धारित किया जाता है। अगर मुंह मांगा दहेज मिला तो विवाह होगा और नहीं मिला तो नहीं होगा। दूसरा, कन्याओं की गर्भ में हत्या। शादी के वक्त दहेज में नाम पर खूब पैसा और सामान देना पड़ेगा, इस डर से कई लोग लड़कियों को जन्म ही नहीं लेने देते और कन्या भ्रूण की हत्या करवा देते हैं। तीसरा, महिलाओं पर अत्याचार। यदि दहेज जैसे कोई प्रथा नहीं होती तो आज महिला पुरुषों के बीच एक समानता होती और विवाह के बाद महिलाओं पर कोई तरह के अत्याचार का सामना नहीं करना पड़ता जो दहेज के नाम पर होता है। अब हम जानेंगे दहेज प्रथा को कैसे रोके। सबसे पहले महिला शिक्षा पर जोर देकर। यदि महिला शिक्षित होगी तो वह दूसरे पर निर्भर नहीं रहेगी और उन्हें दहेज न देने के लिए उत्पीड़न नहीं सहना पड़ेगा। दूसरा देखते हैं, सख्त कानूनी है ज़रूरी। दहेज के नाम पर हिंसा और जबरन दहेज लेने के खिलाफ बहुत कठोर कानून की ज़रूरत है, जिसके डर से लोग कोई गलती न करें। उपसंहार, दहेज प्रथा को समाप्त करना आज बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि महिलाओं और पुरुषों के बीच के अंतर की गहरी खाई को भरने के लिए बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।